Hello Everyone, मैं हिमाचल सिंह आज की वीडियो में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज का portfolioreview करने से पहले आपको एक अपडेट देना चाहूंगा। वैसे तो यदि आप म्यूचुअल फंड में Investment करते हो तो शायद इस अपडेट के बारे में आपको पता होगा कि 30 सितंबर नॉमिनी अपडेट करने की लास्ट डेट है। यदि आप म्यूचुअल फंड में पोर्टफोलियो बनाकर निवेश करते हो या फिर डीमैट अकाउंट में Investment करते हो या फिर किसी और भी प्रोडक्ट में आपने Investment किया हुआ है तो वहां पर नॉमिनी अपडेट करना बहुत जरूरी है। फॉर एग्जाम्पल पीपीएफ हो सकता है, आपका बैंक अकाउंट हो सकता है, आपका कोई और Investment हो सकता है, आपका गोल्ड Investment हो सकता है। खासकर अभी की यदि बात करें तो 30 सितंबर म्यूचुअल फंड में जो Investment करते हैं लोग उनके लिए नॉमिनेशन अपडेट करने की लास्ट डेट है। यदि 30 सितंबर तक आपने नॉमिनेशन अपडेट नहीं किया तो आपकी जो ऑनगोइंग एसआईपी है या लमसम है उसको फ्रीज किया जा सकता है। लमसम तो ऑलरेडी चल रहा है, लेकिन फ्रीज करने का मतलब क्या होता है, आप उसको रिडीम भी नहीं कर पाओगे, किसी प्रकार का कोई ट्रांजेक्शन नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो इससे बचने के लिए, हालांकि बाद में आपको अलाउ किया जाएगा, हो सकता है कुछ पेनल्टी ली जाए, तो पेनल्टी ना देनी पड़े, और ये तो हमारा दायित्व बनता है कि हम इसे समय से पहले अपडेट कर लें। तो नॉमिनेशन अपडेट करना बहुत ज़रूरी है। और इसका फ़ायदा ये भी होता है, यदि कोई अनफॉर्चुनेट घटना होती है तो जो नॉमिनी अपडेट होते हैं उनको आसानी से हमारे जो फंड की वैल्यू है वो रिडीम करके दे दी जाती है, ठीक है। तो नॉमिनी अपडेट कर लीजिए। और इसके लिए यदि आप ऑनलाइन करना चाहते हो बहुत ही आसान है, एम एफ सेंट्रल गूगल पर जाकर सर्च कीजिए। ये जो है कैम्स और के फिनटेक के द्वारा जो है एक प्रोडक्ट बोट टू बाय है। यहाँ पर आप अपना लॉगिन करके और अपना नॉमिनेशन आसानी से कुछ पैन नंबर वगैरह डाल के, फोलियो नंबर डाल के अपडेट कर सकते हो। 2-4 मिनट में आपका ये काम हो जाएगा और बहुत आगे के लिए आपको आसानी हो जाएगी, ठीक है। तो अब चलते हैं आज का पोर्टफोलियो देख लेते हैं। आज का पोर्टफोलियो भेजा है यस जी ने। ये बोल रहे हैं sir please review my portfolio, आपने पहले भी कहा था शेयर करूंगा बट किया नहीं। इनका कहने का मतलब है कि मैंने इनको रिप्लाई कर दिया था कमेंट के नीचे कि मैं जल्दी आपके पोर्टफोलियो को मतलब रिव्यू करूंगा, ऐसा बोल दिया, मैं बोलता ही हूं अक्सर। तो इनको लगा कि शायद मेरा नंबर पता नहीं कब आएगा, तो आपका नंबर आज आ चुका है। ये बोल रहे हैं कि मेरी एज 26 साल की है, बहुत ही शानदार आयु में आपने Investment का डिसीजन लिया है। जब हम 30 साल या उससे पहले की एज में Investment का निर्णय ले लेते हैं तो हमारे पास एक लंबा पीरियड होता है इन्वेस्टेड रहने के लिए। ऑलमोस्ट 30 साल का समय होता है, यदि 30 साल में भी हम स्टार्ट करते हैं, ठीक है। Considering the retirement age of 60 years. Axis small cap में पच्चीस सौ रुपये के SIP, Nippon India small cap में पच्चीस सौ रुपये के SIP, SBI Magnum mid cap के अंदर हजार रुपए के एसआईपी। कुल मिलाकर तीन स्कीम है, छह हजार रुपये महीने की एसआईपी जा रही है। और ये बोल रहे हैं कि टारगेट है 2 करोड़ का 20 से 25 साल में। तो क्या ये 2 करोड़ का टारगेट 20 से 25 साल में अचीव हो जाएगा? और आपको फिर एक नया सीखने को मिलेगा कि 20 साल से और 25 साल तक की जो जर्नी होगी वो 5 साल जो होंगे वो बहुत वंडरफुल रहने वाले हैं, क्योंकि उस टाइम पीरियड में जो 5 साल होंगे बाद के, जितना 20 साल में फंड क्रिएट होगा उससे डबल से ज़्यादा क्रिएट होने की उम्मीद है। हमेशा ही ऐसा होता है और आज की पोर्टफोलियो फिर आपको लाइव देखने को मिल जाएगा। तो ओवरऑल यदि स्कीम की बात करें, आपके टाइम पीरियड को कंसीडर करते हुए 20 से 25 साल का स्मॉल कैप की दोनों स्कीम ठीक है, कंटिन्यू कीजिए। SBI Magnum mid cap, mid cap category का अच्छा बेहतरीन जो है मतलब फंड है, अच्छी परफॉर्मेंस है इसकी। और स्मॉल कैप को कंसीडर ना करके मैं तो आपसे सबसे बोलना चाहूंगा कि मिड कैप को जरूर एक्सपोजर दीजिए। अपने पोर्टफोलियो में एक मिड कैप कैटेगरी का जो है फंड जरूर सेलेक्ट कीजिए। इसमें कम रिस्क रहता है as compare to small cap और ज़्यादा रिटर्न देता है as compare to large cap. बहुत शानदार रिटर्न मिलते हैं लार्ज कैप कैटेगरी से, बहुत अच्छे मिलते हैं। कई बार स्मॉल कैप जो लोअर कैटेगरी के होते हैं उनको भी बीट कर देता है, ठीक है। तो ओवरऑल आपका पोर्टफोलियो ठीक है। आपके पोर्टफोलियो का जो एवरेज रिटर्न निकल कर आ रहा है अभी के बेस पे, on the basis of their past ten years return, और जब भी मैं पिछले 10 साल के या 15 साल के या 5 साल के जो भी रिटर्न जितनी स्कीम को हुए होते हैं निकालता हूँ, कैलकुलेट करता हूँ, तो उसका मतलब ये नहीं है कि मैंने केवल 10 साल के रिटर्न देख लिए, फाइनल हायर साइड वाला रिटर्न उठा लिया, नहीं। मैं एवरेज रिटर्न ऐसे कैलकुलेट करता हूं। आपको कई बार मैंने दिखाया कि दो दो साल के गैप के पीरियड पर मैं आपको दिखाता हूं, लेकिन जब मैं कैलकुलेट करता हूं तो वहां पर एक साल, दो साल, तीन साल, पांच साल, सारे वन टू और फाइनल अभी तक जो स्कीम हुई है कितने रिटर्न उस स्कीम ने दिए हैं, क्योंकि यहां पर हमें जो बायस होकर मुझे कोई आपको शेयर नहीं करना है डेटा, अनबायस्ड डेटा मैं आपके साथ शेयर करने की कोशिश करता हूं, जिससे कि मैक्सिमम जो है ऑथेंटिसिटी रहे और मिनिमम मिस्टेक्स की जो है संभावना रहे। वैसे मिस्टेक्स तो हो सकती हैं, ह्यूमन एरर कहीं भी आ सकते हैं। यदि आपको कोई लगता है कि मैंने मिस्टेक की है तो कमेंट करिए, मुझे अच्छा लगेगा, मैं उसको रेक्टिफाई करूंगा, ठीक है। तो आपके जो एवरेज रिटर्न निकल कर आ रहे हैं लगभग सत्रह परसेंट के आ रहे हैं, बहुत शानदार रिटर्न निकलने की मिलने की आपको उम्मीद है। छह हज़ार रुपये मंथली आपकी एसआईपी है। अगले बीस साल में यदि आप इसको कंटिन्यू करते हो आपकी जेब से चौदह लाख चालीस हज़ार रुपये जाएंगे। और इस पर आपको जो फाइनल मतलब केवल जो गेन मिलेगा, इंटरेस्ट जिसको बोल सकते हैं, एक करोड़ छह लाख रुपए का मिलेगा बीस साल में। आपका फाइनल अमाउंट बनने की उम्मीद है एक करोड़ इक्कीस लाख रुपया। अच्छा खासा अमाउंट है, लेकिन दो करोड़ का हमारा जो है टारगेट है, तो दो करोड़ तो अभी नहीं पहुंचे हैं। अब अगले पच्चीस साल तक जैसे कि आपने बोला है, देख लेते हैं कि पच्चीस साल में क्या दो करोड़ संभव है। पहले आपके एक करोड़ इक्कीस लाख रुपए बन रहे थे, चौदह लाख चालीस हजार रुपए जेब से जा रहे थे। यदि आप पच्चीस साल तक रहते हो इसमें इन्वेस्टेड, आपकी जेब से चौदह चालीस की जगह जाएंगे अट्ठारह लाख रुपए, यानी कि लगभग यहाँ पर दो तीन साठ बढ़े हैं, हाँ तीन करोड़ तीन लाख साठ हजार रुपए जो आपकी पॉकेट से ज़्यादा जाएंगे। लेकिन इस पर जो रिटर्न मिलने वाला है, पहले आपको एक करोड़ छह लाख मिल रहा था, अब मिलेगा दो करोड़ सत्तर लाख रुपया केवल गेन, रिटर्न, इंटरेस्ट जिसको ब्याज बोलते हैं। फाइनल जो वैल्यू बन रही है अब आपकी दो करोड़ अट्ठासी लाख रुपए बन रही है, पहले एक करोड़ इक्कीस लाख रुपए बन रही है, ठीक है। देखिए डबल से भी ज़्यादा यहाँ पर आपको फाइनल वैल्यू बनते हुए दिखाई दे रही है। यही मैजिक होता है जो long term invested, stay invested रहने का जादू होता है।
मैं आपसे इसलिए बोलता हूं, जितना जल्दी से जल्दी Investment स्टार्ट करोगे उतना जल्दी से ज़्यादा से ज़्यादा आपको फायदा मिलेगा। और एक और डेटा आपके साथ मैं नेक्स्ट कुछ वीडियो में साझा करूंगा कि अभी जो नंबर ऑफ फोलियोज हैं उनकी संख्या कैसे, कौन कौन सी कैटेगरी के म्यूचुअल फंड्स की स्कीम में बढ़ रही है। बढ़ते हुए देखना, हर महीने जो एसेट अंडर मैनेजमेंट जो बढ़ता है, इनफ्लो आता है, वो अच्छा लगता है। लेकिन मुझे तो दुख तब होता है जबकि लोग अपनी एस आई पीज़ को तीन छः महीने, एक साल, दो साल में डिसकंटिन्यू कर देते हैं। यदि आप ऐसा करोगे तो पैसा नहीं बन पाएगा। पहले से आप पूरा समझिए। यदि आपको आज पता लगा है Investment के बारे में, म्यूचुअल फंड के बारे में, आज ही Investment स्टार्ट मत कीजिए, पहले इसको अच्छे से समझ लीजिए। मेरी या किसी और इन्फ्लुएंसर की जिसकी आपको वीडियो पसंद है, जहां से आपको लगता है कि हाँ आपको समझने में आसानी हो रही है और आप उसके बेसिस पर अपने कुछ Investment के डिसीजन भले ही ना लो, लेकिन आप अपने जो है ज्ञान तंतुओं को यानी कि ज्ञान को बढ़ाकर Investment म्यूचुअल फंड के रिगार्डिंग अपने डिसीजन को बनाने में थोड़ा सा और सफल बन सकते हो, अच्छा बन सकते हो, डिसीजन अच्छा आप ले सकते हो। पहले समझिए, सोच समझ कर निर्णय लीजिए, कितना कम से कम पैसा आप डाल सकते हो जिसको कि आप लंबे समय तक कंटिन्यू कर सकते हो बुरे से बुरे हालात में, ठीक है। तो यस जी, उम्मीद करता हूं कि आपके सवालों के जवाब शायद आपको मिल गए होंगे। और मैं तो यही बोलना चाहूंगा कि आपने बहुत अच्छा डिसीजन लिया है Investment का, और आपका जो गोल है दो करोड़ से ऊपर का बन जाएगा। लगभग पच्चीस साल में आराम से पौने तीन, तीन करोड़ के आसपास का वैल्यू आपकी बनती हुई दिखाई दे रही है। उम्मीद करते हैं ऐसा ही बने और बाकी लोगों का भी Investment पोर्टफोलियो फले फूले और आप भी स्वस्थ रहो, जिससे कि क्योंकि हमें स्वस्थ रहना बहुत ज़रूरी है ना, तभी तो हम अपने पोर्टफोलियो को कंटिन्यू कर पाएंगे। मिलते हैं कल एक नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।